अस्सलाम वालेकुम। चलिए जी, आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो ये आप देख रहे हैं कप है। तो ये कप्स और ये जो मैं यूज़ कर रही थी हॉटपॉट अभी तो ये सब सामान ना मैं अलग कर दी थी। एक्चुअल में ना मुझे किसी को देना है ये सब बर्तन, एक्स्ट्रा बर्तन जो हो जाते हैं ना, जो लगता है कि एक्स्ट्रा है, यूज़ में नहीं है, या हम अगर नया ले लेते हैं तो पुराने बर्तन को कितना जमा करके रखें, कोई मतलब भी नहीं होता है। ये चाय का भी है, ये भी काफ़ी टाइम से मेरे पास रखा ही हुआ है। ऐसे कुछ कुछ बर्तन सामान सब थे, डब्बा डुब्बी सब नया मैं जब चेंज की थी ना तो ऐसे ही डाल के स्टोर रूम में रख दी थी ऊपर। फिर मैं, मुझे ख्याल आया कि अब यूज़ तो करना नहीं है तो फिर रखने से कोई मतलब नहीं है, किसी को दे दो तो काम आ जाएगा। और ऐसे ये तेल के जार भी थे, एक बार मैं तेल ना ऐसे ही डब्बा में मंगाई थी, डी मार्ट से लाई थी, तो ये जार भी ख़त्म होता है। और ये अच्छा है, काफ़ी यूज़फुल है ये, अगर यूज़ कर सकते हैं लोग, इसमें पानी डाल करके, नल भी लगा हुआ है तो यूज़ में आ जाए, किसी के काम आ जाए। मैं ये चाहती हूँ कि अगर रखने से अच्छा है ना कि आप किसी को दे दो, किसी को काम आ जाए। और ये टोकनी सब एक्स्ट्रा टोकनी सब थे, बहुत पहले के मम्मी थे ना उनके, उनका भी था कुछ सामान, बहुत पुराने पुराने सब थे। सबको जब सफाई की ना मैं सबको मतलब हटा दी, मैं बोली नहीं अलग करके ना, और जमा करके रखने से कोई मतलब नहीं है घर में। और ये कप भी मैं ली थी अमन जो के लिए, ये ग्लास, सॉरी कप बोल रही ग्लास है ये प्लास्टिक के। तो ये बाजी ना जुमरात वाली रोज़ मतलब हर जुमरात को ना आती हैं ये, तो उनको ना मैं दे दी। और एक स्वेटर भी मेरे पास नया रखा हुआ था, तो ठंड काफ़ी है तो मैं सोची क्यों ना मैं दे दूँ, किसी के काम आ जाए। ज़्यादा दस सामान रखने से ना अच्छा है ना कि उसमें सब दो या एक सामान भी आप निकाल के किसी को दे दो, किसी की मदद हो जाए। अच्छा लगता है किसी को देने से, क्योंकि ना मुझे देना ना बहुत पसंद है। मेरा अल्लाह जानता है कि मुझे कितना पसंद है। मैं चाहती हूँ, अल्लाह को भी सखी पसंद है ना, तो मुझे भी ना, मेरा बचपन से ऐसी आदत था, जब मैं ना अपने अम्मी के यहाँ थी तो वहाँ भी ऐसी ना अम्मी से भी छुपा छुपा के मैं किसी को कुछ देती थी। और शादी के बाद जब मैं आई इस घर में तो मैं ऐसी भी नहीं, यहाँ भी मैं ना बहुत लोगों को ना छुपा छुपा के मैं मम्मी से, मम्मी चिल्लाते थे, ये लोग को मांगने का आदत है, मांगने वाले लोग ऐसे होते हैं, तुमको समझ में नहीं आता, पोटते हैं, मीठी मीठी बातें कर कर के अपना रोना गाना गा करके, और तुम बहल जाती है उसको ना उन लोग को दे देती, हेल्प कर देती है, पैसा हो गया और सामान हो गया तो नहीं देना चाहिए। हम बोले नहीं ऐसा नहीं होता है, कोई अगर आ रहा है आपके दरवाजे ना तो शौक से नहीं आ रहा, किसी को ही मांगना अच्छा ही लगता है। तो मैं ये चीज़, मुझे ऐसा लगता है कि मांगना किसी को ही पसंद नहीं, किसी के पास मजबूरी है ना तभी कोई आ रहा है आपके पास मांगने के लिए, तो आप ना दे दें, किसी को देने वाले बने। अल्लाह को सखी बहुत पसंद है, सखी से अल्लाह मोहब्बत करता है, और जो बखील कंजूस होता है ना उसे पसंद नहीं करता अल्लाह। तो ये चीज़ ना मैं बचपन में देखती थी, और ये मेरा नेचर ना मेरे अब्बू के जैसा है। मेरे अब्बू ना बहुत सखी थे, बहुत सबके लिए, मतलब जो जो किसी से कोई रिश्ता भी नहीं है उनके लिए भी इतनी हमदर्दी, उनका भी हेल्प करते थे ना। मेरे अब्बू का आज भी लोग नाम कर लेते हैं और बोलते हैं नाम लेकर के कि वो इंसान थे कि हर किसी के लिए किए, गैरों के लिए किए, अपने के लिए लोग तो आज की डेट में कोई अपनों के लिए नहीं करता है। अब मेरे अब्बू ऐसे थे ना कि गैरों के लिए भी किए, तो मेरे अंदर ना मेरे अब्बू का असर है ये चीज़। और इस चीज़ से ना मैं बहुत डांट सुनती थी अपनी सासू माँ से। तो सास लोग होती है शायद उस एज में जाके शायद मैं, मेरा भी मिजाज चेंज हो जाए, वो गलत नहीं थे अपनी जगह पे, पर होता है ना सबका अपना अपना सोच होता है।
तो मैं आज मैं सोची आप सबसे काम करते करते क्यों ना ढेर सारी ऐसी बातें कर लूँ। तो आज का ब्लॉग ऐसे ही है मेरा। और यहाँ पे मैं गर्म पानी करके ये देखिए मैं क्या कर रही हूँ। आप सब भी करना, सबके घर में ये कर सकते हैं। इसलिए हम क्या ध्यान नहीं देते हैं, बस कंघी ख़राब हुए और गंदे हुए तो हम फेंक देते हैं, बहुत कम ही धोना, धोते हैं। तो मैं सोची सब, सबको ना इकट्ठे जमा लाई मैं, बोली चलो आज मैं ये सब काम ही करती हूँ। तो यहाँ पे मैं गर्म पानी कर करके एक शैम्पू डाली, जो शैम्पू यूज़ करते क्लिनिक पर जो भी शैम्पू आप यूज़ करते हो उसको कर लें। और गर्म पानी में थोड़ा गहरा बर्तन जिसमें ना सारे कंघी जो है ना वो सब मतलब भीग जाए अच्छे से, थोड़ा देर के लिए छोड़ना पड़ता है, उसको भिगाना पड़ता है। तो मैं बोली कि चलो इसको ये सब काम ही करते हैं, रोज़ कुछ ना कुछ नया काम निकलता ही और काम ना बहुत ही हो जा रहा है, लेकिन एक्स्ट्रा काम तो मैं कर नहीं पाती हूँ, फिर भी टाइम निकालने की कोशिश करती हूँ। बच्चे जब स्कूल चले जाते हैं, शांति रहता है उस टाइम तो मैं चाहती हूँ कि ऐसा कुछ कुछ कर दूँ। और ये मैं ना बेकिंग सोडा डाली हूँ ऊपर से, जो मैं डाली हूँ शैम्पू के बाद बेकिंग सोडा है वो। तो इसको अच्छे से मिला करके ज़्यादा अच्छा पानी ना वो इसमें गर्म कर दी थी, तेज़ गर्म था और इसमें ना अच्छे से मैल बहुत ज़्यादा, सब कंघी गंदे हो गए थे। मैं भी सोची कैसे साफ़ करूँ, चल क्यों ना मैं इसको साफ़ करती हूँ आज अच्छे से और ब्लॉग भी बनाती हूँ, शूट करती हूँ। और ब्लॉग शूट जब मैं की तो मुझे जब मैं एडिट करी थी तब मुझे पता चला कि मेरा face hide है सब में, पता नहीं वो अपने से हाइड हो गया, मैं ऐसा सेट करी ना कि मेरा फेस ही नहीं आया। मैं ना थोड़ा सा अपने इस पर ध्यान दे रही थी कि जो मैं काम कर रही हूँ ना वो दिखना चाहिए सबको, फेस पे इतना ध्यान नहीं दी कि मेरा फेस आ रहा है या नहीं आ रहा, मैं ट्राई भी नहीं करी। और जब मैं एडिट की ना तो पता चला मुझे मेरा face hide है। तो इस ब्लॉग में मेरा पूरा face hide ही आपको दिखेगा और आप सबको भी लगेगा face hide क्यों है, तो रीज़न यही है कि मुझसे गलती हो गई कि मैं जब सेट करी ना मोबाइल तो अपना ध्यान नहीं दी मैं फेस के ऊपर, बस मैं अपना काम करते गई, काम के धुन में ना मुझे ध्यान नहीं आया। जब एडिट की तो मुझे लगा अरे मेरा face hide है, तो चलो कुछ नहीं होता, face hide करके ही आज बनाते हैं ब्लॉग। तो बस ये देखिए ये भीग गया, भीगने के बाद मैं छोड़ दी थी इसको आधा घंटा तक, आधा पौन घंटा तक छोड़ दी थी मैं इसको अच्छे से भीगने के लिए। उसके बाद मैं क्या करी, खाना बना लिया अपना, दाल चावल सब्जी जो रहता है खाने का काम वो कंप्लीट कर लिया। मैंने चल उसको कर लेते हैं, खाना ज़रूरी है बनाना क्योंकि बच्चे स्कूल से आ जाते हैं तो मुझे एक्स्ट्रा काम के अलावा भी मुझे खाने पे ध्यान देना पड़ता है कि मैं जल्दी से बना दूँ, बच्चों के आने से पहले मुझे नमाज़ भी पढ़ना रहता है और भी ज़्यादा काम हो जाते हैं। मैं ना सोच रही हूँ रखूँ, लेकिन ना फिर मैं सोची हो तो जा रहा है काम, रहने दो, कुछ पैसे बच जा रहे हैं, बस बचा लेडीज़ ना बस बचाने के चक्कर में रहती, भले अपने आप को कितनी भी तकलीफ़ हो जाए, पर हम ये सोचते हैं कि नहीं कुछ पैसे बच जा रहे ना, हज़ार डेढ़ दो हज़ार तो लेगी काम वाली, अगर किसी को रखेंगे हेल्पर को भी तो। तो मैं सोच रही हूँ कि क्यों ना मैं खुद ही कर लूँ, रहने देते हैं, अभी थोड़ा दिक्कत भी है तो इस दिक्कत में अभी चला लेते हैं काम, फिर देखेंगे कभी। अभी मेरी ननद भी आई थी ना बाजी, वो भी बोल रही थी रख लो, अकेले परेशान हो जाती है तो।
किसी को रख लो अच्छा हेल्प हो जाएगा, झाड़ू पोछा ही कम से कम कर देंगी। तो मैं बोली, नहीं बाजी, हो जा रहा है, मैं देखती हूँ रमज़ान में रखूँगी, <laughs> रमज़ान में रोज़ा रख के नहीं हो पाएगा झाड़ू पोछा ना तो रमज़ान में रखूँगी, अभी रहने दीजिए, चल रहा है ना, कर ले रही हूँ, नहीं थक जा रही है, एकदम हालत तुम्हारा ख़राब हो जाता है, देखती हूँ मैं, आती है तो परेशान, खाना पीना, बच्चे सब आना जाना, स्कूल ट्यूशन सब अकेले करती है तो। फिर मैं बोली, कर ले रही हूँ ना, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक ने इतना हिम्मत दिया है कि मैं हो, कर लेती हूँ, हो जा रहा है, रख लूँगी बाद में, अभी थोड़ा दिक्कतें हैं और फिर देखती हूँ, कुछ पैसे बच जाएँगे ना तो अभी रमज़ान से पहले बहुत सारे काम हैं, मैं सोच के रखी हूँ। तो इसलिए मैं ना थोड़ा सा सोच रही कि पैसा मैं खर्चे के पैसे से बचा के सब एक्स्ट्रा का पैसा बचा के मैं कुछ एक्स्ट्रा करना चाह रही हूँ मतलब पैसा सेविंग करके ना कुछ काम करना चाह रही हूँ। काम मतलब इन सेंस काम, वो काम नहीं कि मैं कुछ अपना बिज़नेस करूँगी, पैसे को लगाऊँगी, बस मैं अपने घर में ही खर्चा करना चाहती हूँ। घर में ऐसे बहुत सारे काम हैं छोटे छोटे जो मुझे करने हैं, जो पेंडिंग में हैं, बहुत सारे घर को ठीक करना है मुझे धीरे धीरे। तो मैं चाहती हूँ कि पैसा बचे तो घर का कुछ कुछ काम हो जाए, घर का ही काम हो जाए, मेरा अपना कुछ पर्सनल खर्चा नहीं है, जो है साथ में रह रहे, खा रहे, पी रहे बच्चों के साथ, बस इतना ही काफ़ी है, अल्लाह का शुक्र मना रहे हैं। किसी को तो वो भी नहीं मिलता है और हमें मिल रहा है तो चलो ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह अल्लाह का शुक्र मनाऊँगी मैं कि इतना कुछ दिक्कत होने के बाद भी अल्लाह पाक अच्छा आसानी कर दी है कि पैसा सही से मिल जा रहा है मुझे। अभी तक तो उस टाइम पर अल्हम्दुलिल्लाह मिल जा रहा है, शुरू में दिक्कत हुए थे पर जब से कोर्ट वोट का जो मामला ख़त्म हुआ है ना उसके बाद से सही से मिल जा रहा है, तो चलो ठीक है, आगे भी अल्लाह करे अच्छा ही हो। और बस मैं इसी तरह अपना मेहनत करना चाह रही हूँ, कुछ अपना चल रहा है मेरा भी, देखते हैं क्या होता है, कुछ करना है मुझे, बट अभी पता नहीं ऐसा लग रहा है मेरा आएगा टाइम, अच्छा टाइम आएगा, मुझे इंतज़ार है। बस जैसे चल रहा है वैसे चलने दो, सोच रही हूँ, अल्लाह से दुआ करती हूँ। अब कोशिश भी इतना जगह कर देख ली काम के लिए, लेकिन किसी को एक बार, दो बार, चार बार बोलोगे, बार बार किसी को बोलना भी अच्छा नहीं लगता ना कि काम के लिए, तो मैं अब छोड़ दी हूँ। अब अल्लाह पाक को ही बोलती हूँ मैं बार बार, या अल्लाह कुछ ऐसा कर देना, चमत्कार कुछ ऐसा कर देना कि मेरा काम बन जाए। नहीं हो रहा, अल्लाह की मसलिहत हो है शायद इसलिए नहीं हो रहा, देर हो रहा है, दुरुस्त होगा। हर काम में अल्लाह की मसलिहत होती है, हर बात में अगर नहीं हो रहा तो कुछ अल्लाह ने आपके लिए बेहतर अच्छा सोचा होगा, इसलिए मैं ज़्यादा टेंशन नहीं लेती हूँ। और जो भी है अपना घर में, अपने घर को, अपने बच्चों को मैं लगी हूँ, अपना काम कर रही हूँ ईमानदारी से। अल्लाह बस इसमें कामयाब करे मुझे, जो मैं काम स्टार्ट की ब्लॉगिंग करना, तो इसमें मैं चाहती हूँ अल्लाह मुझे कामयाब कर दे। शायद हो सकता है, मेरा ऐसा दिल बोलता है कि शायद अल्लाह ने चाहा तो हो जाएगा। और आप सब ना मुझे प्यार दे रहे, सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लग रही है कि मैं अपने दर्द को, अपनी तकलीफ़ को भूल गई हूँ। भूल, भूलना तो नहीं है, भूलना तो पॉसिबल नहीं है, बस कम हो गया है। तो ठीक है, अच्छा लगता है मुझे आप सबसे ऐसे बातें करना, दिखाना, कुछ भी मैं कर रही हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और आप सब कमेंट करके बताएँगे आपको कैसा लगा ये मेरा आज का कंघी साफ़ करने का जो मेरा ट्रिक था, जो मैं अपने हिसाब से की। और आप सबका प्यार सपोर्ट चाहिए मुझे इंशाअल्लाह ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए।
अल्लाह मेरे साथ है और आप सब भी मेरे साथ हैं और बस अल्लाह आप लोग को भी अच्छा रखे, मेरे लिए भी बहुत दुआ करें, मेरे बच्चों के लिए दुआ करें, अल्लाह मेरे बच्चों को अच्छा रखे, नेक बनाए, अच्छा इंसान बनाए। मैं उनको, अपने बच्चों को ना अच्छा इंसान बनते हुए देखना चाहती हूँ। मेरा सपना है कि वो बच्चे मेरे अच्छे इंसान बने, नेक बने और अच्छी समझ हो उन्हें, दीन दुनिया दोनों की समझ हो, दोनों की इल्म हो उनमें। मैं ये दुआ करती हूँ, आप सब भी मेरे बच्चों के लिए दुआ करना कि मेरे बच्चे अच्छे नेक फर्मा बरदार बने, नेक बने, अच्छा इंसान हो। अच्छा इंसान बनना बहुत, इंसान पैसा कमा लेता है लेकिन अच्छा इंसान बनना बहुत ही मुश्किल है। तो ये देखिए कंप्लीट हो गया है मेरा, साफ़ हो गया, मैं सब छोड़ दी हूँ सूखने के लिए। चलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।